ये ड्राइवर की लापरवाही का ही मामला था। तो आखिर करण भूषण वहां पर क्यों नहीं रुके? लोगों में इतना मातम पसरा हुआ था, दुख इतना ज़्यादा था, वहां पर क्यों उनके घर नहीं गए, क्यों उनको सांत्वना?
रिजल्ट आने से पहले ये सवाल जरूर खड़े हो गए हैं कि राजनीति में आने से पहले ही करण भूषण ने इस तरीके की जो है घटनाएं हैं इनको अंजाम देने की शुरुआत कर दी है। तो आखिरकार कैसरगंज में यदि वो सांसद बनकर के आते हैं तो फिर लोगों को सोच।
नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9NEWS। लोकसभा चुनाव के सातवें चरण के मतदान की प्रक्रिया सुबह सात बजे से शुरू हो चुकी है। आखिरी दिन है, आखिरी पड़ाव है, तमाम राजनीतिक पार्टियां मौजूद हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश की केसरगंज लोकसभा सीट पर एक अलग ही माहौल बनता हुआ नजर आ रहा है, जिसमें brijbhushan sharan singh के बेटे और भारतीय जनता पार्टी के केसरगंज से प्रत्याशी करण भूषण की गिरफ्तारी हो सकती है, इस बात के संकेत भी लगातार अब दिए जा रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि करण भूषण का काफिला गोंडा में यहां पर निकल रहा होता है। उस दौरान brijbhushan sharan singh के बेटे करण भूषण के साथ कम से कम चार गाड़ियां भी मौजूद होती हैं। उस काफिले में करण भूषण की गाड़ी से दो युवकों की हत्या हो जाती है, जिसके बाद माहौल गर्मा जाता है, नारेबाजियां शुरू हो जाती हैं और ये कहा जाता है कि करण भूषण की गिरफ्तारी हो। इतना ही नहीं बल्कि करण भूषण के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज हो चुकी है, लेकिन अभी तक करण भूषण पर कोई भी एक्शन होता हुआ नजर नहीं आया है, जिसके बाद उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था पर भी सवाल खड़े किए जा रहे हैं। दावा किया जा रहा है कि करण भूषण को बचाने की कोशिश यहां पर कहीं ना कहीं पार्टी करती हुई नजर आ रही है, लेकिन क्या इस बात में कोई सच्चाई नजर आती है या फिर नहीं, इससे जुड़े हुए तमाम सवाल बनते हैं। न्यूज रूम में मौजूद हैं अमन सर, मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे आखिरकार इस मामले में अब क्या नया मोड़ आता है। अमन सर, जैसे कि करण भूषण का मामला देखने को मिला, आ, गाड़ी से यहाँ पर दो युवकों की हत्या हो जाती है। कहा जाता है करण भूषण द्वारा कि वो निर्दोष है, उनकी गाड़ी से कोई हत्या नहीं हुई है, बल्कि उनके काफिले में कुछ और गाड़ियां भी चल रही थी, जो पीछे की गाड़ी थी उस गाड़ी से कहीं ना कहीं ये हादसा हुआ है, लेकिन यहाँ पर हम मदद के लिए आगे आए, लेकिन वहां की जनता का और कहीं ना कहीं ये भी वीडियो से जाहिर हो रहा है कि करण भूषण वापस नहीं आए और कहीं ना कहीं दोषी वो पाए जा रहे हैं। क्या आप करण भूषण फंस चुके हैं?
देखिए, बिल्कुल पहली बात तो ये हादसा है और ज़ाहिर बात है कि हादसा जब होता है तो वो गैर इरादतन जो हत्या होती है उसके मामले में आता है। तो ऐसे में हम ये डायरेक्ट नहीं कह सकते कि हत्या का मामला, लेकिन हाँ ये ज़रूर कहेंगे लापरवाही का ज़रूर ये बड़ा मामला है। और ज़ाहिर सी बात है कि दो युवाओं की इस तरह से मौत होना ये बड़ा अपने आप में जो कह सकते हैं त्रासदी की तरह ही है, क्योंकि किसी भी परिवार के अगर इस तरह से दो युवा कह सकते हैं लड़कों की, बच्चों की जान चली जाती है तो बिल्कुल उस परिवार में तो समझिए मातम पसर जाता है। लेकिन हैरानी उस वक्त होती है नाज़मीन कि इतना बड़ा हादसा होने के बाद भी जो करण भूषण का जो काफिला है वो रुकता नहीं और जिस गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ है वो गाड़ी ज़रूर वहाँ पे नज़र आती है, लेकिन करण भूषण जो है लगातार अपनी जो इस यात्रा पर निकले हुए थे, जहाँ भी वो जा रहे थे वो बदस्तूर चलते रहते। तो ये एक बड़ी लापरवाही का भी मामला है कि आप जनता के प्रतिनिधि बनने के कह सकते हैं राह पर अग्रसर हैं। चुनाव हो चुके हैं, वोटिंग हो चुकी है, चार जून को जब मतपेटियां खुलेंगी तो हो सकता है कि करण भूषण चुनाव जीते हुए भी नजर आ जाएं। लेकिन जिस तरह से इस पूरे मामले में उन्होंने अपने आप को बचाया है, अपने आप को अलग थलग किया है, ये बताता है कि शायद ऐसे मामलों को जब भी कह सकते हैं सामना होगा तो करण भूषण जो है वो खुद को कह सकते हैं कि इससे बचाना का बचाने का प्रयास करेंगे, अपना दामन छुड़ाने का प्रयास करेंगे, क्योंकि उनके पिता भी आते हैं सामने, वो भी ये बात कहते हैं कि ये सिर्फ ड्राइवर की लापरवाही का मामला है। देखिए, अगर ये ड्राइवर की लापरवाही का ही मामला था तो आखिर करण भूषण वहाँ पर क्यों नहीं रुके? लोगों में इतना मातम पसरा हुआ था, दुख इतना ज़्यादा था, वहाँ पर क्यों उनके घर नहीं गए, क्यों उनको सांत्वना नहीं दी? ये तमाम सारे ऐसे सवाल हैं जो वाकई करण भूषण को लेकर उठते हुए नजर आते हैं। और वहीं बृजभूषण जो कहते हैं कि पूरा जो क्षेत्र है ये वो उनके बच्चों की तरह है, उनके परिवार की तरह है। तो ऐसे में जब एक परिवार के अंदर इस तरह का मातम हुआ, इस तरह का कह सकते हैं उस परिवार के दो बच्चे हादसे का शिकार हुए और खुद उनके बेटे की काफिले की गाड़ियों से, तो जाहिर बात है कि उनको भी घर जाना चाहिए था, एक सांत्वना देनी चाहिए थी। लेकिन बृजभूषण सिर्फ ये कहते हुए नजर आते हैं कि ये लापरवाही ड्राइवर की है और सारे का सारा मामला जो है वो ड्राइवर पर डालते हुए नजर आते हैं। तो ये बताता है कि किस तरह से ऐसे मामलों से अपने आप को अलग करने में लगे हुए। और देखिए, हैरानी की बात इससे बड़ी ये हो जाती है, किसी भी बीजेपी के बड़े नेता का बयान अब तक सामने नहीं आया जो ये बताता है कि किस तरह से इस पूरे के पूरे मामले से अनदेखी करते हुए नजर आते हैं, जो ये बताता है कि बृजभूषण का या करण भूषण का प्रभाव इतना ज्यादा है कि कोई भी उनके खिलाफ एक शब्द बोलने की हिम्मत नहीं कर सकता।
बिल्कुल, यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की तरफ से किसी भी नेता का बयान सामने ना आना तो दिख रहा है, लेकिन समाजवादी पार्टी के प्रत्याशी भगत राम मिश्रा उस पीड़ित परिवार के पास जाते हैं, यानी कि जहां दो युवकों की जान चली जाती है उनके घर पर जाते हैं, मुलाकात करते हैं और कई सच्चाई बाहर निकलकर सामने आती है कि जब वो परिवार एफआईआर दर्ज करवाने पहुंचता है तो एफआईआर कोई और लिखता है और जबरन यहाँ पर उनके अंगूठे लगवाए जाते हैं, जिसमें यह दर्शाया जा रहा है क्या एफआईआर में कुछ और मामला दर्ज किया गया है, यहाँ पर मामले को छुपाने की कोशिश की जा रही है, क्या इसमें पुलिस प्रशासन भी जिम्मेदार नजर आता है? अक्षय मेरे साथ मौजूद है, उससे जानने की कोशिश करेंगे। अक्षय, क्या लगता है यहाँ पर बात करें भगत राम मिश्रा की, वो यहाँ पर घर पहुंचते हैं उनके जो दो युवकों की यहाँ पर जान चली गई है, ऐसे में दावा किया जाता है कि एफआईआर तो दर्ज करवाई गई लेकिन जबरन अंगूठा भी परिवार वालों से लगवाया गया, यानी कि एफआईआर में कुछ और बातें लिखी हुई हैं और अंगूठा लगाकर साबित करने की कोशिश की जा रही है कि करण भूषण की गाड़ी या उनके काफिले के जरिए ऐसी कोई भी घटना नहीं हुई। तो क्या पुलिस प्रशासन पर यहाँ पर जो तमाम सवाल खड़े होते हैं वो जायज हैं?
जी देखिए, बिल्कुल जिस प्रकार से पूरा मामला निकल कर के सामने आया, सबसे पहले आ, मुझे वो वीडियो ध्यान में आती है जब करण भूषण के काफिले की गाड़ी से टकरा करके दो युवकों की मौत हो गई थी और जिस प्रकार से उनकी डेड बॉडी वहां सड़क पर थी वो दृश्य मुझे अभी भी जहन में यहाँ पर आ रहा है। लेकिन उसके बाद जो ये पूरा मामले ने तूल पकड़ा है और फिर जाकर के जो अब ये नई बात निकल करके सामने आई है कि परिवार पर अब ये दबाव बनाया जा रहा है कि जो उनके परिवार के दो युवकों की दो सदस्यों की मौत हुई है वो उनकी गाड़ी।
देश की जनता ने किसे सौंपी सत्ता की चाबी?
चुनाव के बाद अब है सटीक आंकड़ों की बारी।
जनता से जाना किस तरफ है उनका विचार।
बनने वाली है देश में अब की बार किसकी सरकार?
देखिए सबसे सटीक एग्जिट पोल एक जून शाम छह बजे से।
सिर्फ SPN9news के टकराने से नहीं हुई है, बल्कि उससे पहले या उसके एकदम बाद कोई और अन्य गाड़ी गुजरी और फिर उनकी टक्कर लगने से यहाँ पर मौत हुई।
सिर्फ SPN9news पर।
तो देखिए जिस प्रकार से ये बात निकलकर सामने आ रही है उसके आधार पर तो ये लग रहा है कि निश्चित तौर पर उन पर दबाव बनाया जा रहा है। और अमूमन ये देखने को मिलता है कि जब किसी क्षेत्र में कोई घटना घटती है या कोई इस प्रकार का अपराध होता है, चाहे वो गैर इरादतन हो या कोई कोई मनसा, एक मंशा से किया हुआ हो, ऐसे में अगर किसी आ, उसी क्षेत्र के किसी वर्चस्व वाले नेता का नाम उसमें आता है तो निश्चित तौर पर जो पीड़ित वर्ग होता है, पीड़ित एक जो पहलू पक्ष होता है, जो लोग परिवार के होते हैं, उन पर दबाव बनाया जाता है। और ये पहला मामला नहीं है, ऐसे कई मामले हमें देखने को मिलते हैं। और कुल मिलाकर के अब जो करण भूषण के काफिले वाला जो मामला है, इसमें जो ये निकल कर के आ रहा है ये निश्चित तौर पर बेहद निंदनीय है। इसके अलावा कहीं ना कहीं इसमें जो बृजभूषण का बयान है वो भी अब निंदा के घेरे में आ रहा है। यहाँ पर पत्रकारों ने उनसे सवाल किया और सीधे तौर पर brijbhushan sharan singh कहते नजर आए कि बच्चों को जाना था, ये तो तय था, अब ये हो चुका। यानी कुल मिलाकर के एक जिम्मेदारी भरा बयान उन्होंने नहीं दिया और ना ही एक जिम्मेदारी अदा की। इसके अलावा जिस प्रकार से अमन जी ने कहा कि ना ही खुद करण भूषण सिंह ने भी और यहाँ तक कि उनके पिता जो अब तक भी सांसद है, जहाँ तक कि चार जून तक सांसद वही कहलाएंगे औपचारिक रूप से, उन्होंने ना ही परिवार वालों से जाकर के यहाँ सांत्वना उन्हें दी और ना ही एक सही यहाँ पर उन्हें एक बेहतर एक अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की। तो कुल मिलाकर के सवाल यहाँ पर अब पुलिस प्रशासन पर भी उठ रहे हैं और सवाल कहीं ना कहीं अब brijbhushan sharan singh पर भी उठ रहे हैं कि वो कहीं ना कहीं अपनी ताकत का, अपनी संवैधानिक शक्ति का इस्तेमाल करके अपने बेटे karan bhushan singh को उस मामले से बाहर करने की कोशिश में जुटे हुए।
बिल्कुल, यहाँ पर brijbhushan sharan singh की बात करें तो वो कहते हुए नजर आते हैं गलती उनके बेटे की नहीं, गलती ड्राइवर की है जो गाड़ी चला रहा था। आरोप ड्राइवर पर लगा दिए जाते हैं, लेकिन सवाल ये उठता है कि चलिए जानबूझकर यहाँ पर नहीं किया गया है, लेकिन यहाँ पर हादसा जरूर हुआ है, तो ऐसे में मौके से फरार होने की क्या बात थी। करण भूषण की बात करें, काफिला जा रहा है, गाड़ी आगे बढ़ जाती है, लेकिन गाड़ी वापस लौटती नहीं है, ना ही करण भूषण लौटते हैं, जिसके बाद सवाल खड़े होते हैं कि अगर वाकई यहाँ पर हादसा हो गया है तो करण भूषण को परिवार वालों से तो मुलाकात करनी चाहिए थी। सपा के प्रत्याशी मुलाकात कर लेते हैं, लेकिन करण भूषण, brijbhushan sharan singh नहीं आते हैं।
और वहीं योगी आदित्यनाथ की बात करें तो उत्तर प्रदेश में एक नीति चलाकर बैठे हुए कि आरोपियों के घर पर बुलडोजर चलाया जाएगा, कोई भी आरोपी बख्शा नहीं जाएगा। लेकिन जब ऐसी घटनाएं सामने आती हैं तो सूबे के मुख्यमंत्री कहाँ गायब हो जाते हैं, ये भी सवाल बनता हुआ नजर आता है। शालिनी मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे। शालिनी, जैसे कि उत्तर प्रदेश में देखा जाए तो ये कहा जाता है कानून व्यवस्था बहुत मजबूत है, ये भी कहा जाता है कि आरोपियों के घर पर बुलडोजर हमेशा से यहाँ पर योगी सरकार में देखने को मिलता है, यानी कि कोई भी ऐसा आरोपी बच नहीं सकता है योगी आदित्यनाथ की निगाहों से। लेकिन अपनी ही पार्टी के एक सांसद मौजूद हैं जो कहीं ना कहीं खुलेआम धमकी देते हुए नजर आते हैं। एक प्रत्याशी हैं जो यहाँ पर गाड़ी से हादसा हो जाता है लेकिन उसके बाद पहुंचते नहीं हैं, तो क्या ऐसे में सवाल सरकार पर खड़े नहीं होते हैं?
बिल्कुल नाज़मीन, सवाल सरकार पर खड़े हो जाते हैं और योगी सरकार में जहां सीएम योगी बड़े-बड़े दावे करते हैं कि माफियाओं का यहां से अंत किया जाएगा, जो जुर्म जुर्म करेगा उसे सजा दी जाएगी, बख्शा नहीं जाएगा। तो ऐसे में अगर उनके ही सांसद द्वारा ऐसा कार्य किया जाता है, उनसे ये घटना होती है, अपराध होता है, तो आखिरकार कोई वहां पर जो सीएम योगी आदित्यनाथ हैं अब वो चुप क्यों हैं? आखिरकार उनके घर पर वो बुलडोजर क्यों नहीं चल रहा है? brijbhushan sharan singh को लेकर बीजेपी सरकार आखिरकार सवाल क्यों नहीं उठा रही है? अगर महिला पहलवानों के मामले में भी देखा जाए तो बीजेपी सरकार ने बृजभूषण का किसी भी प्रकार से विरोध नहीं किया। आम आदमी पार्टी लगातार विरोध करती रही, विपक्षी पार्टियां जो हैं वो विरोध करती रही, लेकिन बीजेपी की ओर से उसका विरोध नहीं हुआ। लेकिन जब आम आदमी पार्टी में स्वाति मालीवाल के साथ हादसा होता है, बदसलूकी होती है, तो उसमें स्मृति ईरानी भी बयान देने शुरू कर देती है। बीजेपी घर पर, बीजेपी सीएम आवास पर पहुंचकर धरना प्रदर्शन कर देती है। तो बीजेपी क्या जताना चाह रही है कि विपक्षी पार्टियों द्वारा जो गलत काम किए जाएंगे केवल उनको ही घेरा जाएगा। आपकी पार्टी में अगर कोई नेता है तो वो दूध का धुला है, उसको किसी भी प्रकार से सजा नहीं दी जाएगी। अगर वो अपराध कर रहे हैं तो क्या अपराध की सजा उन्हें नहीं मिलेगी क्योंकि वो बीजेपी में है? तो कहीं ना कहीं ये बिल्कुल कहा जा सकता है कि बीजेपी जो है वो अपना दबदबा कायम करने की कोशिश कर रही है और वो ये साफ जताने की कोशिश कर रही है कि अगर वो इस चुनाव में जीत जाती है तो ऐसे में कहीं ना कहीं लोगों की मुश्किलें और ज्यादा बढ़ सकती हैं, क्योंकि जिस प्रकार से बृजभूषण पर एक्शन नहीं लिया जा रहा है, करण भूषण पर एक्शन नहीं लिया जा रहा है, तो ये कहीं ना कहीं एक शर्मिंदगी वाली बात है।
देखिए बिल्कुल, यहाँ पर बात करें तो ये मामला बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। विपक्षी पार्टियां यहाँ पर परिवार वालों से मुलाकात तो करती हैं, लेकिन दावा ये भी करती हुई नजर आ रही हैं कि अगर उत्तर प्रदेश की पुलिस ने साथ नहीं दिया, अगर प्रशासन ने साथ नहीं दिया तो कोर्ट का रुख भी करते हुए नजर आएंगे। तो क्या ऐसे में करण भूषण की गिरफ्तारी भी हो सकती है या फिर नहीं, ये भी सवाल यहाँ पर बनता है। दिनेश मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे। दिनेश, बात करें विपक्षी पार्टियों की तो वो अब इस मामले को कहीं ना कहीं बढ़ाती हुई नजर आ रही हैं। अब ये कहा जा रहा है कि अगर बात यहाँ पर नहीं सुलझी तो कोर्ट का रुख भी करते हुए नजर आएंगे। तो क्या करण भूषण पर गिरफ्तारी की भी तलवार लटक रही है या फिर नहीं?
हाँ देखिए, ऐसा प्रतीत होता हुआ नजर तो नहीं आ रहा है, क्योंकि करण भूषण ने भी पिछले दिनों एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि हमारा काफिला गुजर रहा था, उस दौरान कुछ महिलाएं थी, कुछ बच्चे थे, काफिले के गुजरते वक्त वो डिसबैलेंस हुए और ऐसे में एक गाड़ी से उनको टक्कर लगी और टक्कर लगने के तुरंत बाद उन्हें गंभीर चोटें आई और उसके बाद हमने अपने तमाम जो काफिले के जिम्मेदार लोग थे उनको वहां पर भेजा, उनको अस्पताल पहुंचाया गया, उपचार दिलाने की कोशिश की गई। लेकिन जिस तरीके से तीन यहाँ पर लोगों की जो मौत बताई जा रही है वो कहीं ना कहीं एक सनसनी वाला मामला है। और brijbhushan sharan singh पर जो जिस तरीके के आरोप हैं, कैसरगंज में विशेष तौर पर लोग ये आरोप लगाते रहते हैं कि दबंगई के साथ वो राजनीति करते हैं और इसी तरीके का अभी कहीं ना कहीं ये मंजर जो है देखने को मिला है। लेकिन brijbhushan sharan singh के बेटे करण भूषण की मुश्किलें बढ़ सकती हैं क्योंकि उनके काफिले की गाड़ी से एक्सीडेंट हुआ है। हालांकि ड्राइवर सामने आए, गाड़ी जो है वो किसी अन्य व्यक्ति की थी और उस ड्राइवर ने ये कबूल किया है कि हाँ मेरे से एक्सीडेंट हुआ है। तो ऐसे में करण भूषण को बचाने के लिए तमाम प्रयास किए जा रहे हैं, लेकिन एक बार फिर से रिजल्ट आने से पहले ये सवाल जरूर खड़े हो गए हैं कि राजनीति में आने से पहले ही करण भूषण ने इस तरीके की जो है घटनाएं हैं इनको अंजाम देने की शुरुआत कर दी है, तो आखिरकार कैसरगंज में यदि वो सांसद बनकर के आते हैं तो फिर लोगों को सोच विचार करने की आवश्यकता पड़ेगी।
देखिए बिल्कुल, यहाँ पर बात करें कि जिस ड्राइवर पर आरोप लगाया जा रहा था उस ड्राइवर के परिवार वालों ने ये कहा है कि वाकई वो आ, गाड़ी चला रहे थे और हादसा हो जाता है, लेकिन अब हादसा हुआ है, यहाँ पर दो युवकों की जान गई है, एफआईआर भी दर्ज है, लेकिन क्या इस पूरे मामले में नया मोड़ आएगा? क्या करण भूषण और भी ज्यादा फंसते हुए नजर आ रहे हैं या फिर ये मामला ठंडे बस्ते में चला जाएगा? इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9NEWS। धन्यवाद।
देश की जनता ने किसे सौंपी सत्ता की चाबी?
चुनाव के बाद अब है सटीक आंकड़ों की बारी।
जनता से जाना किस तरफ है उनका विचार।
बनने वाली है देश में अब की बार किसकी सरकार?
देखिए सबसे सटीक एग्जिट पोल एक जून शाम छह बजे से।
सिर्फ SPN9news पर।
सिर्फ SPN9NEWS पर।